नमस्कार दोस्तों, मैं DEEPAK RAI फ्रॉम इलाहाबाद फिर से आप सभी छात्रों का अपने YouTube channel SUCCESS MANTRA BY DEEPAK RAI में हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज का जो वीडियो है हिंदी भाषा परिज्ञान से आपके रसों पर आधारित है कि रस कितने प्रकार के होते हैं, उनकी पहचान कैसे होती है और उनका स्थायी भाव क्या है। तो अकॉर्डिंग टू आपका जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग मैंने सारे क्वेश्चन को इसमें समाहित कर लिया है। साथ ही साथ जितने भी क्वेश्चन पॉसिबल बनते हैं वो क्वेश्चन आपको इसमें मिल जाएंगे और पूरी उम्मीद करता हूं कि रस का ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ जाएगा। तो पहले तो रस की आप परिभाषा समझा दूं मैं, रस होता क्या है। रस का शाब्दिक अर्थ है आनंद। काव्य को पढ़ने या सुनने से जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे रस कहा जाता है, ठीक है। और रस के जो अंग होते हैं वो चार अंग होते हैं, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव। तो इसको मैं नेक्स्ट वीडियो में मैं डिटेल से आपको पढ़ा दूंगा। आज के वीडियो में आपको क्वेश्चन फॉर्मेट में ला रहा हूँ जो कि एग्जाम में आपके क्वेश्चन आते हैं। तो पहला क्वेश्चन देख लीजिए आप, रस कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन है ग्यारह, दस, नौ और आठ। तो एक्चुअली देखिए जो मूल रस थे वो नौ रस थे, बाद में जो दो, दो रस आए हैं, एक वात्सल्य रस है और दसवां वात्सल्य, ग्यारहवां भक्ति रस। लेकिन एग्जाम में जो आयोग इसका सही आंसर मानते हैं और किताबों में भी है वो है आपका नौवां, यानी आंसर सी नाइन। और यहाँ एक और चीज़ डाउट क्लियर कर दो, अगर ऑप्शन में नौ नहीं दिया हुआ है तब जाकर आप ग्यारह को टिक करेंगे, अगर नौ और ग्यारह दोनों दिया हुआ है तो आप नौ को ही टिक करेंगे, वही राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, रौद्र रस का स्थायी भाव है। अब देखिए रौद्र रस यानी इसका स्थायी भाव क्या है, क्रोध, विस्मय, शोक, भय। तो इसका जो राइट आंसर है आपका, राइट आंसर है ऑप्शन ए क्रोध। रौद्र का स्थायी भाव होता है क्रोध। नेक्स्ट देखते हैं, किस रस को रसराज कहा जाता है। देखिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है और साथ ही साथ एक कॉमन क्वेश्चन है कि रसों का राजा जो होता है वो है श्रृंगार रस। नेक्स्ट देखिए, शांत रस का स्थायी भाव है। अब शांत रस का स्थायी भाव है, चार ऑप्शन है, वैराग, क्षमा, दया या निर्वेद। तो इसका राइट आंसर है आपका निर्वेद। नेक्स्ट देखिए इसको, अब देखिए, यशोदा हरि पालने झुलावे, हल रावे दुलराय मल्हावे, जोई सोई कछु गावे, इस अवतरण में कौन सा रस है। अब देखिए यहाँ पर हमको ऐसे क्वेश्चन आते हैं, पंक्ति दी जाती है और उसमें रसों की पहचान करनी होती है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं यशोदा हरि पालने झुलावे से क्या तात्पर्य हो रहा है। जो यशोदा जी हैं कृष्ण जी को पालने में झुला रही हैं, तो यहाँ माता और बच्चे के बीच एक प्रेम है। तो जहाँ ऐसी पंक्तियाँ आती हैं वहाँ पर होता है वात्सल्य रस, ऑप्शन सी। कवि बिहारी मुख्यतः किस रस के कवि थे? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी आ चुका है। तो जो कवि बिहारी जी थे वो मुख्यतः आपके श्रृंगार रस के कवि थे।
ऑप्शन ए आपका। नेक्स्ट देखिए सतवां, शोक किस रस का स्थायी भाव है? अब देखिए शोक, शोक का जो स्थायी भाव होता है वो होता है ऑप्शन बी करुण रस। करुण, स्थायी भाव करुण होता है। अब देखिए किलक अरे मैं नेह निहारूं, इन दांतों पर मोती वारूं, इन पंक्तियों में कौन सा रस है? अब देखिए यहाँ पर भी क्या है, यहाँ पर भी एक वात्सल्य ही हो रहा है। किलक अरे मैं नेह निहारूं, इन दांतों पर मोती वारूं, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी वात्सल्य रस। श्रृंगार रस का स्थायी भाव है, तो श्रृंगार रस का आपका स्थायी भाव होता है रति, इसको रसराज भी कहा जाता है इस रस, रस को। विस्मय स्थायी भाव किस रूप में होता है? अब देखिए विस्मय, विस्मय का यहाँ पर पूछा जा रहा है स्थायी भाव क्या है, तो यहाँ पर विस्मय का हो जाएगा अद्भुत। उत्साह स्थायी भाव से किस रस की निष्पत्ति होती है? अब देखिए यहाँ पर उत्साह, जिसका स्थायी भाव उत्साह होगा वो होगा आपका रस वीर रस। विभत्स रस का स्थायी भाव है। अब देखिए विभत्स रस का जो स्थायी भाव है वो होता है आपका जुगुप्सा। कभी कभी ये आपको घृणा भी दे देता है, घृणा, घृणा भी लिखा रहेगा और जुगुप्सा भी रहेगा, दोनों सही रहता है। रसोत्पत्ति में आश्रय की चेष्टाएं क्या होती हैं? अब देखिए रसोत्पत्ति में आश्रय की जो चेष्टाएं होती हैं वो होती हैं अनुभाव। भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। तो भरत मुनि के अनुसार रसों की कुल संख्या है आठ। उन्होंने जो रसों की संख्या कुल बताई है वो आठ बताई है और रस होते हैं कुल नौ। ठीक है, तो ये कंफ्यूजन मत रहिएगा। अब देखिए संचारी भावों की कुल संख्या है, तो जो संचारी भाव होते हैं वो कुल होते हैं आपके तैंतीस। ये भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अब अगला देखिए पढ़िए, जब पहुंची चपला बीच धार, छिप गया चांदनी का कगार में कौन सा रस है? अब देखिए यहाँ पर चपला बीच धार छिप गया चांदनी कगार, यहाँ पर श्रृंगार रस का हो रहा है और ये हो रहा है आपका संयोग श्रृंगार का। सत्रहवां देखिए, एक और अजगरही लखी एक और मिगराय, बिकल बटोही बीच ही परयो मूर्छा खाए, इस पंक्ति में कौन सा रस है? अब देखिए पहले तो आप पंक्तियां को पढ़ेंगे कि इसका भाव क्या निकल के आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए एक तरफ अजगर है, एक तरफ मिगराय है, बिकल बटोही बीच में परयो मूर्छा का यानी वो मूर्छित होकर गिर गए, तो यहाँ पर होगा आपका भयानक रस। ठीक है, सिर पर बैठो काग आँख देव खात निकारत, खींचत जीभ ही स्यार अति ही आनंद उर्धारत। इस पंक्ति में कौन सा रस है? तो यहाँ पर देखिए इसको पढ़ने से एक तरीके से मन में घृणा सी आती है, तो इसका जो जुगुप्सा है तो ये आपका हो जाएगा अट्ठारहवें का विभत्स, ठीक है, विभत्स रस। उन्नीसवां देखिए, प्रत्येक रस में संचरण करने वाले भाव को क्या कहते हैं? अब प्रत्येक रस में संचरण करने वाले भाव को कहा जाता है संचारी भाव। बीसवां देखिए, मेरी भव बाधा हरो राधा नागर सोए, जातन की झाई परे श्याम हरिद्युति होए। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये पंक्तियां हैं, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसमें देखिए जो आपका रस होगा, मेरी भव बाधा हरो राधा नागर को, यहाँ मीराबाई जी राधा भगवान कृष्ण जी से ये आग्रह कह रही हैं, तो यहाँ पर आपका हो गया भक्ति रस, ठीक है, आपका भक्ति रस हो गया। एक नेक्स्ट देखिए इक्कीसवां, उस काल मारे क्रोध के तन कांपने उसका लगा मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा। अब देखिए यहाँ पर क्या भाव निकल के आ रहा है, उस काल मारे क्रोध के, ठीक है, तो यहाँ पर ये होगा आपका रौद्र रस। स्थायी भावों की संख्या कितनी है? अब देखिए स्थायी भाव, तो जितने रस होंगे उतने स्थायी भाव होंगे, नौ रस हैं तो स्थायी भाव भी नौ ही हैं। तेईसवां देखिए, हिंदी साहित्य का नौवां रस कौन सा है? तो देखिए हिंदी साहित्य का जो नौवां रस है, जो लास्ट में आपका नौवां रस जोड़ा गया था, वो है आपका शांत रस, ऑप्शन सी। चौबीसवां देखिए, जब मैं था हरि नहीं अब हरि है मैं नहीं, सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखो माही, इस पंक्ति में कौन सा रस है? तो यहाँ पर देखिए इसको पढ़ने से जो भाव निकल के आ रहा है वो आपका शांत रस आ रहा है। पच्चीसवां देखिए, वाक्यम रसात्मक काव्यम कहने वाले आचार्य थे, ये बहुत ही प्रसिद्ध पंक्ति है, ये एग्जाम में आता है। वाक्यम रसात्मक काव्यम कहने वाले जो आचार्य थे वो आपके आचार्य हैं ऑप्शन बी विश्वनाथ। एक और क्वेश्चन देखिए, अमरस क्या है? अब ये देखिए आपके 2016 जो आपका ग्राम पंचायत अधिकारी का एग्जाम हुआ था उसमें ये आया हुआ था अमरस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार भी हो सकता है रिपीट कर जाए। तो देखिए अमरस क्या होता है? अमरस एक संचारी भाव है, ऑप्शन बी, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चन है और आप लोग के लिए मैंने एक टेबल बना दिया, इसको भी ध्यान से देखिए, देख लीजिएगा कि जो नौ रस हैं, नौ रस का मैंने स्थायी भाव यहाँ बता दिया है ताकि कोई भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में छूटे नहीं। और दोस्तों देखिए यहाँ पर मैंने जितने भी नौ रस होते हैं उनका मैंने एक टेबल बना दिया है ताकि आपके एग्ज़ाम में अगर ये कोई भी क्वेश्चन आए तो छूटे नहीं। जिसमें देखिए श्रृंगार का स्थायी भाव रति होता है, हास्य का हास होता है, करुण का शोक, वीर का उत्साह, रौद्र का क्रोध, भयानक का भय, विभत्स का जुगुप्सा या घृणा, अद्भुत का विस्मय, शांत का निर्वेद। और साथ ही साथ जो ये मैंने बताया था कि नौ रस तो किताबों में होते ही होते हैं। उसके साथ में आपका जो दो रस और था, वात्सल्य रस और भक्ति रस, यहाँ पर नोट कर लीजिएगा, वात्सल्य रस और भक्ति रस। वात्सल्य का होता है वात्सल्य स्थायी और रति होता है, भक्ति का होता है अनुराग, भगत विषय की जो अनुरागी होता है। तो मोस्टली आपके कहने के नौ होते हैं। और इसके अलावा जो आपके रस के जो अंग होते हैं, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव, इसको मैं एक डिटेल से अलग से वीडियो बनाकर डिटेल में मैं आपको समझा दूंगा। और इसके साथ ही साथ ये होते कैसे, इनकी कैसे पहचान है और किस प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और जो भी मेरे नए छात्र पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं, मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को आप लोग ज़रूर ऑन कर लें, क्योंकि कई छात्रों ने कमेंट कर कहा है सर आपकी नोटिफिकेशन नहीं मिलती, आप वीडियो कब अपलोड करते हैं। तो इसके लिए मैं बताना चाहूँगा आपकी जो नोटिफिकेशन बेल है उस बेल को एक बार चेक कर लीजिए, ऑन है कि ऑफ है। ऑन ऑफ होगी तो उसको ऑन कर लीजिए। और मेरी सारी वीडियोस की मैंने एक प्लेलिस्ट बना दी है ग्राम पंचायत अधिकारी टेस्ट के नाम से। उस प्लेलिस्ट में अब तक की जितनी वीडियोस मैंने अपलोड किए हैं, आप में से कई छात्रों ने अभी से वीडियो देखना शुरू किया है, जो मेरी पास की वीडियो है जो मैंने अपलोड किया है वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। तो बस दोस्तों इसी के साथ ही आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।